आ जाओ भीतर, आ जाओ भीतर, खिड़की से झांकते क्या हो सूर्यदेव, खिड़की से झांकते क्या हो सूर्यदेव, तुम भी आओ ना पुरवा। झरोखा खुला रखा है मैंने, झरोखा खुला रखा है मैंने, दरवाज़ा बंद है भीतर से, पहचानती हूँ दस्तक तुम्हारी, पहचानती हूँ दस्तक तुम्हारी। चीची कर लो जी भर चिरैया, चीची कर लो जी भर चिरैया, ठहरो ज़रा चंद क्षण, ठहरो ज़रा चंद क्षण, जलपान का इंतज़ाम, जलपान का इंतज़ाम तो कर लूँ प्यारे पाहुनों, जलपान का इंतज़ाम तो कर लो, कर लूँ प्यारे पाहुनों। दोस्तों, आप समझ ही गए होंगे कि आज मैं क्या लाने वाली हूँ। मैं लाई हूँ आपके लिए पुस्तक पक्षियों के संसार में, बलजीत सिंह जी। आप देख सकते हैं ये हैं बलजीत सिंह जी, ये रचयिता हैं इनके इस पुस्तक के। तो यह पुस्तक पेपर बैक में 2024 में प्रकाशित हुई है। बोधि प्रकाशन जयपुर से आई है। मूल्य एक सौ निन्यानवे रुपये, पृष्ठ एक सौ सड़सठ। परिचय देना चाहूँगी बलजीत सिंह के बारे में। राजपुरा हिसार निवासी हैं। इन्होंने स्नातक किया है, डीएड कला अध्यापक का कोर्स किया है, लेख फीचर लेखन का कोर्स किया है। कहानी, लेख, कविता, उपन्यास, हाइकू, क्षणिकाएं, यात्रा वृत्तांत, डायरी, समीक्षा, ये सभी लिखते हैं। इनकी विधाएं हैं। दस पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं। कृषि कार्य करते हैं, सम्मानित हैं ये। यह पुस्तक जो यात्रा वृत्तांत है, इन्होंने समर्पित किया है दुनिया में वृक्षारोपण करने वाले सभी व्यक्तियों को, जिनके विशेष योगदान से धरती माँ का आंचल हरा भरा रहता है। जी, और अब आत्मकथा की बात करते हैं तो इन्होंने कहा है कि यह जो पुस्तक पक्षियों के संसार में यात्रा वृत्तांत आपके हाथों में है, इसका उद्देश्य केवल यही है, केवला देव राष्ट्रीय उद्यान में रंग बिरंगे पक्षियों की झलक के साथ यहाँ के प्राकृतिक सौंदर्य का दीदार करना। आगे कहते हैं कि मेरी नजर नज़र में यह उद्यान किसी जन्नत से कम नहीं है। यह उद्यान का भ्रमण करते समय श्री दाऊ दयाल जी की विशेष भूमिका रही। तो दोस्तों, आपको मैं दिखा देती हूँ, पक्षी विशेषज्ञ पर्या पर्यावरणविद हैं दाऊ दयाल शर्मा जी। आप इनका चित्र भी देखिए, ये गाइड हैं और ये वहीं रहते हैं। और तो अब मैं पहले समीक्षा की बात करती हूँ। 11 दिसंबर 2022 से 15 दिसंबर 2022 तक पाँच दिन, पाँच दिन में केवला देव राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर राजस्थान की यात्रा है। इसमें आप इसको भरतपुर बर्ड सेंचुरी के नाम से भी जानते होंगे, लेकिन इसका नाम है केवला देव राष्ट्रीय उद्यान, क्योंकि इसमें केवला देव जी श्री, श्री शिव शंकर भगवान जी को कहते हैं और उनका मंदिर है एक यहाँ पर, इसलिए इसका नाम केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है। अब मैं बात करती हूँ यहाँ रहने वाले पक्षियों की, तो इसमें यहाँ रहने वाले पक्षियों, जीव जंतुओं और प्राकृतिक सौंदर्य का अद्भुत वर्णन किया है बलजीत जी ने। विश्लेषण किया है, विवेचन किया है, महीन जानकारी उपलब्ध कराई है। ऐसा लगता है कि इनकी लेखनी से कुछ भी बच नहीं पाया। पाँच दिन में क्षण क्षण का लेखा जोखा है इसमें। पाठ्य पुस्तक जैसा मुझे फील कराती रही यह किताब। डायरी शैली का इन्होंने प्रयोग किया है, वृत्त चित्र है यह एक तरह से। हिंदी और अंग्रेजी शब्दों का प्रयोग किया, इसमें रोमन लिपि का प्रयोग किया गया, लेकिन मैं बार बार इनको कहती हूँ कि हमें रोमन लिपि की ज़रूरत नहीं, देवनागरी लिपि का हमें प्रयोग करना चाहिए। अच्छा, पशु पक्षियों, जीव जंतुओं, पेड़ पौधों, तालाब, पार्क, शहर, खान पान, कुआं, कैंटीन, मनरेगा मजदूर, इन सब का वर्णन इस पुस्तक में आया है। इन्होंने पशु पक्षियों के रूप, रंग, बनावट, व्यवहार, आदतों का भी महीन विश्लेषण किया है इसमें। और दूरबीन से, कैमरे से, आंखों से जितना ये देख पाए सब कलमबद्ध किया है इन्होंने। नोटिस बोर्डों पर लिखी जानकारियां विस्तार से लिखी हैं और और ये भी बताया कि पशु पक्षी शिकार कैसे करते हैं, वह सब भी लिखा है। यह पुस्तक पठनीय है, संग्रहणीय है और सबसे बड़ी बात है बर्ड वॉचर्स यानी पक्षी प्रेमियों के लिए उपहार से कम नहीं है, ये सौगात है उनके लिए। बस कुछ सुझाव देना चाहूँगी। रोमन लिपि के स्थान पर जैसा मैंने कहा देवनागरी लिपि का प्रयोग करना चाहिए इनको। और हाँ, पशु पक्षियों की रंगीन फोटो अगर होती तो मज़ा ही कुछ और होता। अंदर ब्लैक एंड वाइट फ़ोटो है जिससे थोड़ा एक वो फील नहीं आता जिसको आपने महसूस किया, क्योंकि आपने तो देखा रंग बिरंगे पक्षी पशु। तो मेरा ये मानना था कि या तो शुभ, जैसे देखो मुख पृष्ठ पर इन्होंने सिर्फ दो पक्षियों की देखा होगा आपने फ़ोटो लगाई है और पीछे इनकी अपनी है। तो अगर ये चाहते तो जो जो इन्होंने देखा उनकी फ़ोटो दोनों तरफ कर सकते थे और परिचय इनका अंदर आ जाता, तो वो कुछ बात ही और हो जाती है रंगीन फ़ोटो की। चलिए, और हाँ, कुछ इक्का दुक्का गलतियाँ, जैसे रुकना, रुकना नहीं होता, रुकना होता है, छोटा रू की मात्रा आती है। और पृष्ठ पैंतीस पर इन्होंने लिखा सब्जी झूठी, सब्जी कभी झूठ नहीं बोलती, सब्जी जूठी होती है। छोटी छोटी गलतियाँ हैं। और एक पृष्ठ साठ पर हुनर लिखा है, हुनर नहीं होता, हुनर। बस यही गलतियाँ थी और मज़ा बहुत आया इसको पढ़ने में। सबसे पहले तो इन्होंने पक्षी विशेषज्ञ और पर्यावरणविद दाऊदयाल शर्मा जी का परिचय दिया है। ये गाइड हैं, प्रशिक्षण भी देते हैं, ये बहुत ही सम्मानित व्यक्तित्व हैं। ये बयालीस वर्ष से ये उद्यान में घूमते हैं। अच्छा, उसके परिचय के बाद इन्होंने केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान का मानचित्र भी दिया है इसमें, पुस्तक में, वो ज़रूर देखें, कहीं ऐसा ना हो कोई चीज़ छूट जाए कुछ देखने से। मुझे लगता है कि लोग जब जाते हैं वो एक दिन लगाते हैं, लेकिन इन्होंने पूरे पाँच दिन, सोचिए क्या अद्भुत अनुभव। जैसे जंगल में रहना पाँच दिन के लिए कितना अद्भुत लगता होगा। उनका भी पशु पक्षियों का भी अपना संसार है। ये जो ज़मीन आप देख रहे हैं जिस पर हम रहते हैं, हमें लगता है हमारा अधिकार है। नहीं, इस पृथ्वी पर सबका अधिकार है। अच्छा इन्होंने बताया कि जैसे हिसार से आए, दिल्ली गुड़गांव आए, उसके बाद गुड़गांव से फिर राजस्थान के इन्होंने शहर, एक शहर का नाम देखा, नाम था पहाड़ी, एक शहर का नाम था नगर, कुम्हेर गांव, ये तीन जगह ये गुजरते हुए आगे गए। उसके बाद पहुंचे भरतपुर। भरतपुर बस स्टैंड से यहाँ पहुंचा जा सकता है इस उद्यान में। यहाँ पर श्रोतन वाले हनुमान जी का भी मंदिर है, वो भी ज़रूर देखें अगर आपको मौका मिले। फिर पक्षी उद्यान में देखें। और मैं आपको कुछ पक्षियों के नाम ज़रूर बताना चाहूँगी, आपको पता चलेगा किस तरह के पक्षी हैं। आप सभी जानते हैं साइबेरिया से प्रवासी पक्षी आते हैं यहाँ हर साल, प्रजनन के लिए आते हैं। वहाँ पर बहुत सर्दी हो जाती है तो यहाँ महफूज रहते हैं वो। अब सुनिएगा, इंडियन ग्रे हॉर्नबिल, तोते, हिरन, नील गाय, जल मुर्गी, सांप, अजगर, मैकपाई रॉबिन, कल हंस, बगुले, धूसर बगुला, सफ़ेद गिद्ध, रेड वेंटेड बुलबुल, पन कौए, जैसा कि नाम देख रहे हैं पन कौए जो पानी में चलते हैं, ऐसे कलहंस काले रंग का हंस था। अच्छा, सुनहरा कठफोड़वा जो लकड़ी को काट तोड़ देता है उसको कठफोड़वा, सुनहरे रंग का था। अच्छा, बंदर थे, प्रवासी पक्षी यूरोप और एशिया से आए हुए थे प्रजनन के लिए यहाँ, वो देखे। तिदारी, कोतवाल पक्षी, पाइड मैना, राजहंस, सांबर, बतख, सांड, कुत्ते, गाय तो थे ही, किंगफिशर, कोडिला, सफ़ेद फूलों की बेलें तक देखी इन्होंने। और इसके साथ साथ मोर, मा, मार्श हेरियर यूरोप से जो आया था, सफ़ेद बुज्जा, पपीहा, सारस, जंगली सुअर, लेडी बीटल, हरे कबूतर, पिलवा धोबी, पीले रंग का देखो एक पक्षी होगा, गिलहरी, गिलहरी, मॉनिटर लिजर्ड, चमगादड़, धूसर ईगल, उल्लू, ये तो देखे ही देखे। इसके अलावा इन्होंने भरतपुर शहर में बिस्तर बंद मिठाई खाई, सुनहरा कलाकंद केसर वाला वो खाया, तो इनका कहना है कि वो ज़रूर खाएं। और इन्होंने एक चीज़ और बताई कि कैमरा तो लेकर ही जाएंगे, सभी के पास आजकल मोबाइल है, कैमरा ले जाएं, साथ ही दूरबीन ज़रूर ले जाएं, और वहाँ पर किराए पर साइकिल ले लें आप। उससे क्या होता है कि आप साइकिल से घूम पाएंगे। देखिए इस तरह के श्वेत श्याम चित्र हैं, तो मुझे लगता है कि अगर रंगीन होते तो मज़ा ही आ जाता। चलिए, बहुत मेहनत की है इन इसमें, इस पुस्तक को लिखने में, और बहुत ज़्यादा जो लोग शोध करते हैं पक्षियों के क्षेत्र में उनके लिए बहुत उपयोगी है, बहुत ज़्यादा। और अब मैं कुछ पढ़ना चाहूँगी इस पुस्तक से। भूमिका में इन्होंने एक बड़ा अच्छा लिखा है, माँ निषाद प्रतिष्ठाम त्वम गतः शाश्वती स्मय। ये तो मैंने पढ़ पढ़ रही हूँ, लेकिन इन्होंने इसके बारे में लिखा, क्रोच पक्षी के बारे में।
आप सभी जानते हैं महर्षि वाल्मीकि ने जब क्रोच पक्षी के जोड़े को देखा था और शिकारी ने तीर मार के उसके साथी को मार दिया था तो दूसरा क्रोच पक्षी बहुत रोया था तो उनके मुँह से निकला था महर्षि वाल्मीकि के। यही जो मैंने पढ़ा, माँ निषाद प्रतिष्ठाम त्वम गतः शाश्वती समाह। और क्रोच सारस यहाँ इन्होंने देखा, ये बताया है इसमें, और मैं कुछ और पढ़ना चाहूँगी। बीच बीच में बड़े अच्छे अच्छे इन्होंने अपनी राय दी है, इन्होंने लिखा है कि सचमुच पक्षी भी कमाल के इंजीनियर होते हैं, जिस काम को हम अपने हाथों से नहीं कर पाते, छोटी सी चोंच से कर दिखाते हैं। एक और जगह लिखा है इन्होंने विचित्र सांड, जिसके छोटे छोटे सींग और रंग की अगर बात कहूँ तो आगे से काला, पीछे से काला, लेकिन कमर और पेट से बिल्कुल सफ़ेद। आप ऐसा कह सकते हैं मानो काले काले बादलों की टोली में से कोई सफ़ेद बादल घुस गया हो। वाह, उपमाएं देखिए, क्योंकि लेखक हैं, खाली ये घूमते फिरते नहीं हैं, इसीलिए इतनी अच्छी बातें कर पाते हैं, लेखक हैं ये, साहित्य रचते हैं। एक जगह इन्होंने लिखा कि सफ़ेद सफ़ेद फूलों वाली बेल रात के समय महक उत्पन्न करती है और सूर्योदय होते ही अपने आप महकना छोड़ देती है। बहुत ही विचित्र बेल है जो रात के समय महकती है, बहुत सुंदर। एक जगह इन्होंने और भी लिखा है, ये कहते हैं कि ये इन्होंने एक चीज़ और बड़ी कही, गोल्डन स्पाइडर, और बताया इन्होंने, और एक हेलीकॉप्टर वाले पंखों की तरह इनकी टांगें, ये सब दिखाया इन्होंने। एक चीज़ उन्होंने ख़ास तौर पर कही है, कीट अगर देखने हैं सबसे पहले रुचि का होना बहुत ज़रूरी है, वरना बगैर रुचि वालों के लिए तो यहाँ भैंस के आगे बीन बजाना वाली कहावत सिद्ध होगी। बिल्कुल सही कहा, जिसको रुचि है वे जाए भरतपुर देखने और इस किताब को अवश्य पढ़ें। और अंत में इन्होंने बहुत सुंदर लिखा है कि इन्होंने लिखा है कि उपकार का एक, उपकार फिल्म का एक गाना गीत गूंजा इनके मन में जब ये गए थे शाम के समय शास्त्री पार्क में, जब ये शहर में घूम रहे थे कि मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती, क्योंकि ये गाना गूंज रहा था और इनको इनको याद आया, इनका ध्यान वहीं चला गया kevladev_national_park की तरफ। और इन्होंने कहा सच में हमारे देश की धरती सचमुच सोना चांदी और हीरे मोती उगलती है। और बड़े गर्व के साथ मैं कह सकता हूँ कि इस तरह के उद्यान किसी हीरे मोती से कम नहीं हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको यह पसंद आई होगी और मैं उम्मीद करती हूँ कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तुरंत कर लें, बेल आइकन दबाएं और कमेंट ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे साथ जुड़े रहने के लिए आपका एक बार फिर तहे दिल से शुक्रिया, आभार, धन्यवाद।